हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब दोस्तों? उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपके साथ बात करने वाले हैं सीटेट का जो सेकंड पेपर होता है उस सेकंड पेपर के एसएसटी पार्ट के बारे में और एसएसटी का मॉडल पेपर लेके आए, जो कि ये इस चैनल का ये दूसरा मॉडल पेपर है। इस मॉडल पेपर में हम आपके लिए लगभग साठ प्रश्न लेके आए हैं जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। जैसा कि थंबनेल पर भी आप देख सकते हैं कि ये प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं और कई बार ये प्रश्न पूछे जा चुके हैं। तो ऐसे ही प्रश्न इस वीडियो में हैं। वीडियो पसंद आई आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं आज के यह टोटल साठ प्रश्न। दोस्तों, पहला प्रश्न है आज की वीडियो का, कह निम्नलिखित में से कौन सा स्थायी संस्था है? तो स्थायी संस्था क्या परिवार है, राजनीतिक दल है, रेड क्रॉस है या फिर यूएनओ है? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? इसका सही जवाब हो जाएगा आपका परिवार। परिवार जो है एक अस्थायी संस्था है। बाकी राजनीतिक दल, रेड क्रॉस और यूएनओ ये सभी अस्थायी संस्थाएं हैं। दोस्तों, इस मॉडल पेपर में जो क्वेश्चन दिए गए हैं इनके सही जवाब आप कमेंट नीचे कमेंट सेक्शन में देते रहिएगा और लास्ट में आप काउंट करिएगा कितने जो है क्वेश्चन आप सही करते हैं। तो चलिए देखते हैं सेकंड क्वेश्चन। दोस्तों, सेकंड क्वेश्चन क्या कहता है? कह रहा है निम्न में से किस नदी के किनारे हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के अवशेष पाए गए थे? तो क्या रा, रावी नदी पर ऑप्शन ऊपर नीचे हैं, तो ऑप्शन ए ऊपर है रावी नदी, ऑप्शन सी कहता है व्यास नदी, ऑप्शन बी कहता है सिंधु नदी, या फिर ऑप्शन डी कहता है ए और बी दोनों, मतलब रावी और सिंधु दोनों। तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी ए और बी दोनों, यानी कि रावी नदी और सिंधु नदी दोनों नदियों के किनारे जो है हड़प्पा और मोहनजोदड़ो के अवशेष पाए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महावीर का जन्म क्षत्रिय वंश के कुल किस कुल में हुआ था? तो किस कुल में हुआ था महावीर स्वामी जी का जन्म? तो क्या शाक वंश में हुआ था, शाक वंश के कुल में, या फिर कृतक में, या फिर लिच्छवी में, फिर मल्लास में? तो जो महावीर का जन्म हुआ था वो क्षत्रिय वंश के कृतक कुल में हुआ था। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, बौद्ध साहित्य त्रिपिटक जो है वो किस भाषा में इसकी रचना की गई है? बौद्ध साहित्य जो है त्रिपिटक, तो त्रिपिटक की जो है रचना या किस भाषा में लिखा गया है पूछा गया है। तो क्या ए संस्कृत में, बी अर्धमगधी में, या फिर सी पाली में, या फिर डी प्राकृत में? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? जो त्रिपिटक है वो पाली भाषा में लिखा गया है। बौद्ध साहित्य जो त्रिपिटक है वो किस भाषा में लिखा गया? पाली भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी जो सिंधु घाटी की सभ्यता की लिपि क्या रही है? तो ऑप्शन ए है क्या तमिल, बी खरोष्ठी, सी अज्ञात, या डी फिर ब्राह्मी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा जो जो सिंधु घाटी की सभ्यता थी वो अज्ञात है, यानी कि वो पढ़ी नहीं जा सकी है। सिंधु घाटी सभ्यता की जो लिपि है वो अज्ञात है, वो पढ़ी नहीं जा सकी है अभी तक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस लेखक ने अकबर को दीन इलाही की जो है दीन इलाही की मूर्खता की पहचान की न बुद्धिता का स्मारक कहा है? दीन इलाही को उनकी मूर्खता की पहचान ये मूर्खता की पहचान न कि बुद्धि का स्मारक कहा है। तो किसने कहा? क्या बदायूं ने कहा था, या फिर विस्टेंट ने कहा था, या फिर बर्नी ने कहा, या फिर डी है डब्ल्यू हेग ने कहा। तो ये सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? विस्टेंस, विंसेंट जो है इन्होंने कहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, करा कि चांद बीबी शासिका कहाँ की थी? चांद बीबी जो रही हैं वो कहाँ की शासिका थी? क्या अहमदनगर की रही हैं, फिर बीजापुर की रही या फिर गोलकुंडा की, या फिर सतारा की? तो चांद बीबी थी दोस्तों ये शासिका थी अहमदनगर की, चांद बीबी अहमदनगर की शासिका थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर के आरंभिक दिनों में उनका रीजेंट यानी कि संरक्षक कौन था? अकबर का जो है आरंभिक दिनों में यानी कि बचपन में उनका संरक्षक कौन रहा? तो क्या अबुल फजल रहा है, फिर बैरम खां रहा या फिर तानसेन रहा या फिर टोडरमल? तो आरंभिक दिनों में उनका जो संरक्षक रहा या फिर रीजेंट वो बैरम खां रहा है। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मेवाड़ के महाराणा प्रताप, मेवाड़ के जो है महाराणा प्रताप को किस युद्ध में मुगलों की सेना ने पराजित किया था? पराजित करना मतलब जो है मेवाड़ के जो महाराजा थे महाराणा प्रताप को किस युद्ध में मुगलों की सेना से पराजित होना पड़ा था, ये है यानी कि महाराणा प्रताप के किस युद्ध में मुगलों से हार होती है? तो क्या पानीपत के प्रथम युद्ध में, या फिर करनाल के युद्ध में, फिर हल्दी घाटी के युद्ध में, फिर घाघरा के युद्ध में? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? हल्दी घाटी के युद्ध में। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से मनसबदारी की प्रथा किसने चलाया था? मनसबदारी की प्रथा जो है वो किसने चलाया था, ये क्वेश्चन पूछ रहा है। तो क्या शाहजहां ने चलाया था, या फिर शेर खान ने चलाया था, या फिर अकबर ने चलाया, या फिर जहांगीर ने चलाया? तो इसका सही जवाब क्या रहा है? मनसबदारी की प्रथा चलाने वाला अकबर था। अकबर शासक, जो मुगल शासक अकबर था, उसने मनसबदारी की प्रथा चालू किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि द्वितीय गोल गुम्बद जो द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी के साथ हिस्सा लेने कौन आया गया था? तो हिस्सा जो लेने गया था द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी के साथ, वो क्या कौन गया था? क्या राजेंद्र प्रसाद गए थे, या सरोजिनी नायडू गए थे, या फिर जवाहरलाल नेहरू गए थे, या फिर सुभाष चंद्र बोस गए थे? तो सही जवाब इसका हो जाएगा ऑप्शन बी सरोजिनी नायडू। महात्मा गांधी के साथ द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में सरोजिनी नायडू जी गई थी भाग लेने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करा पंजाब में कृषि आंदोलन को आयोजित करने के लिए लाला लाजपत राय को किस वर्ष निर्वासित करके मांडले भेजा गया था? तो क्या 1905 में भेजा गया, 1907 में भेजा गया, 1909 में या फिर 1911 में? सही जवाब इसका क्या होगा? 1907 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करा किस गवर्नर जनरल को रोपड़ में महान सम्मिलित किया गया था?
रंजीत सिंह को। क्वेश्चन फिर से देखिएगा, कह रहा कि किस गवर्नर जनरल ने रोपड़ में रंजीत सिंह को महानता से सम्मानित किया था? क्वेश्चन ये है। तो किसने, किस जनरल गवर्नर ने किया था? क्या मिंटो प्रथम ने, विलियम बेंटिंक ने, या फिर हेस्टिंग ने, या फिर ऑकलैंड ने? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? विलियम बेंटिंक। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। विलियम बेंटिंक ने जो है रोपड़ में रंजीत सिंह को महानता से नवाजा था, फिर महानता से सम्मानित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कह रहा है कि 1907 में देसी भाषा के माध्यम से बुनियादी शिक्षा देने के लिए गांधी जी को प्रस्ताव, गांधी जी के जो प्रस्ताव थे इसका समर्थन करने वाले शिक्षा सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो कहाँ पर यह हुआ था? क्या सूरत में, बॉम्बे में, अहमदाबाद में, या फिर वर्धा में? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? 1907 में देसी भाषा के माध्यम से बुनियादी शिक्षा देने के लिए गांधी जी के प्रस्ताव का समर्थन करने के लिए यह जो सम्मेलन हुआ था वो हुआ था ऑप्शन डी वर्धा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, असहयोग प्रस्ताव कांग्रेस के किस अधिवेशन में पास हुआ था? तो कहाँ पर यह अधिवेशन हुआ था? क्या लखनऊ अधिवेशन में, दिल्ली अधिवेशन में, बम्बई अधिवेशन में, या फिर कलकत्ता अधिवेशन में? तो जो असहयोग आंदोलन था कांग्रेस के कलकत्ता जो अधिवेशन में पास किया गया था। असहयोग का जो प्रस्ताव था वो कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में पास किया गया था। अगला क्वेश्चन है, किन्हें भारत का वयोवृद्ध कहा जाता है? तो क्वेश्चन काफ़ी आसान है, जिसको जानते ही होंगे आप। किस भारत के किसको जो है वयोवृद्ध, भारत का वयोवृद्ध कहा गया? तो क्या दादा भाई नौरोजी, गोपाल कृष्ण गोखले, बाल गंगाधर तिलक, या फिर सुरेंद्रनाथ बनर्जी? तो सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए दादा भाई नौरोजी को जो है भारत का वयोवृद्ध कहा जाता था, या अभी भी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्रिटिश साम्राज्यवाद के दौरान भारत का आर्थिक अपवाद जो है, अपवाद सिद्धांत किसने प्रस्तुत किया? तो किसने प्रस्तुत किया था? Option A W C Banerjee, या फिर दादा भाई नौरोजी, या फिर कृष्ण गोखले, गोपाल कृष्ण गोखले, या फिर गांधी जी। तो सही जवाब इसका क्या हो जाएगा? Option B Dadabhai Naoroji. Next question है, कह रहा भारत में कौन सा, भारत में सॉरी कौन सा व्यापार संघ भारत में सबसे पुराना है, या फिर भारत का सबसे पुराना व्यापार संघ कौन सा है? तो कौन सा है? क्या भारत, भारतीय राष्ट्रीय मजदूर संघ कांग्रेस, या फिर भारतीय मजदूर संघ केंद्र यानी कि सी आई टी यू, या फिर अखिल भारतीय मजदूर संघ कांग्रेस यानी कि ए I T U C, या फिर भारतीय मजदूर संघ बी एम सी। तो इसका सही जवाब हो जाएगा भारत का सबसे पुराना जो संघ है वो है अखिल भारतीय मजदूर संघ कांग्रेस यानी कि A I T U C. Next question है, करा कि निम्न जो है निम्न में से कौन सा चटगांव शास्त्रागार लूट में शामिल नहीं था? तो कौन नहीं था? क्या कल्पना दत्त नहीं थी, या फिर सूर्यसेन नहीं थे, या फिर प्रीति लता वाडेकर नहीं शामिल थे, या फिर दिनेश गुप्ता नहीं शामिल थे? तो जो चटगांव में शस्त्रागार लूटा गया था उसमें जो है ऑप्शन डी दिनेश गुप्ता नहीं शामिल थे, बाकी कल्पना दत्त, सूर्यसेन और प्रीति लता वाडेकर ये तीनों शामिल थे, जबकि दिनेश गुप्ता नहीं शामिल थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्थल मंडल शब्द किससे संबंध रखता है? जो स्थल मंडल शब्द है ये ये पूछ रहा है किससे संबंध रखता है? तो क्या पादप और जंतु प्राणी से, या फिर प्रार्थी जो पृथ्वी का आंतरिक है, या फिर सी पृथ्वी का पटल भूपृष्ठ जिसको कहते हैं, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? पृथ्वी का भूपटल, जो स्थल मंडल होता है वो पृथ्वी का भूपटल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेईस, कह रहा कि विश्व हीरा आपूर्ति में निम्नलिखित में से कौन सा देश सर्वाधिक योगदान देता है? तो सर्वाधिक योगदान कौन सा देश देता है? क्या रूस देता है, यू एस ए जो यूएसए है ये देता है, या फिर जापान, या फिर दक्षिण अफ्रीका? तो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए रूस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिरोफा तूफान की सही दिशा का चयन करिए। यह किस दिशा में ये ये जाता है? सिरोफा जो तूफान है किस दिशा में जाता है, या फिर सही दिशा से क्या इसका चयन करना है? तो क्या सहारा से भूमध्य सागर की ओर जाता है, या फिर यूएसए से उत्तर की ओर जाता है, या फिर सहारा से पश्चिम जो है सहारा पश्चिम तरफ जाता है, या फिर एड्रियाटिक सागर से इटली तक इटली तरफ जाता है। तो इसका सही दिशा क्या होगी? सहारा से भूमध्य सागर की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसका दैनिक तापमान जो है अंतर सर्वाधिक होता है? तो किसका जो दैनिक तापमान सर्वाधिक होता है? क्या मरुस्थल का, पर्वत का, पठार का, या फिर महासागर का? तो तापमान जो सर्वाधिक होता है वह मरुस्थल का है। मरुस्थल का तापमान सबसे अधिक होता है, जहाँ पर बालू ज़्यादा होता है वहाँ पर टेम्परेचर बहुत, जैसे धूप पड़ती है तो टेम्परेचर तुरंत तेज़ी से बढ़ता है। वहीं जब ठंड होती है तो यहाँ पर सबसे तेज़ी से कम भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली में कोलकाता को जोड़ने वाला राष्ट्रीय जो है राष्ट्रीय मार्ग का नंबर कौन सा है? दिल्ली से कोलकाता को जोड़ता है राष्ट्रीय मार्ग, जो राष्ट्रीय मार्ग है यानी कि नेशनल हाईवे, वो कौन सा है? क्या नेशनल हाईवे वन है, नेशनल हाईवे टू है, नेशनल हाईवे थ्री है, या फिर नेशनल हाईवे सेवन है? तो सही जवाब क्या हो जाएगा? दिल्ली से कोलकाता जोड़ने वाला जो है नेशनल हाईवे टू है ये। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अध्ययन के अनुसार आंध्र प्रदेश में तुमलापल्ली खदान से यूरेनियम का भंडार हो सकता है, कितना हो सकता है ये? क्या एक टन होगा या फिर होगा आपका डेढ़ टन या फिर होगा दो टन या फिर ढाई टन? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? डेढ़ टन। डेढ़ टन इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है राष्ट्रीय पोषण संस्थान का एक अनुसंधान संस्थान है जो कि किस राज्य में है, ये पूछा गया है। राष्ट्रीय पोषण जो संस्थान है, अनुसंधान संस्थान, ये कहाँ पर है? क्या आंध्र प्रदेश में है, हिमाचल प्रदेश में है, मध्य प्रदेश में या फिर उत्तर प्रदेश में? सही जवाब क्या हो जाएगा इसका? आंध्र प्रदेश। राष्ट्रीय पोषण संस्थान एक अनुसंधान संस्थान है जो कि आपका आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। अगला प्रश्न कहता है कहता है निम्नलिखित शहरों में से किस शहर के निकट जो है पालीताना मंदिर स्थित है? पालीताना मंदिर किस जो है किस शहर के निकट स्थित है? क्या माउंट आबू के तहत बगल या फिर मयांग के निकट या फिर उज्जैन के निकट या फिर भावनगर के? तो सही जवाब क्या हो जाएगा? भावनगर के निकट जो है वो पालीताना मंदिर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है? तो किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है ये पूछा गया है। क्या आपके महाराष्ट्र की, तमिलनाडु की, गुजरात की या फिर आंध्र प्रदेश की? तो सही जवाब क्या हो जाएगा आपका? गुजरात। गुजरात की जो तटरेखा है वो सबसे लंबी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है कि मंजुली संसार का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, ये किस राज्य में पड़ता है? तो क्या अरुणाचल प्रदेश में पड़ता है, असम में पड़ता है, त्रिपुरा में पड़ता है या फिर आपको मिजोरम में पड़ता है? तो मंजुली सागर का सबसे बड़ा नदी द्वीप है, ये आपके असम राज्य में पड़ता है। ऑप्शन बी इसका सही जवाब हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा देश के निम्नलिखित समूह में से किसका साथ अरुणाचल प्रदेश की सीमा साझा करती है? तो कौन कौन से देशों के साथ अरुणाचल प्रदेश की सीमा साझा करती है? क्या भूटान, बांग्लादेश और चीन के साथ, या फिर म्यांमार, बांग्लादेश और चीन के साथ, या फिर भूटान, चीन और म्यांमार के साथ, या फिर भूटान, बांग्लादेश और म्यांमार के साथ? तो जो आपका अरुणाचल प्रदेश है जो सबसे पूर्वी स्टेट है, जो पूर्वी आपका राज्य है, वो जो है तीन राज्यों सॉरी तीन देशों के साथ, भूटान, चीन और म्यांमार, इन तीनों देशों के साथ जो है अपनी सीमा को साझा करता है या सीमा स्पर्श करता है। कौन कौन से? भूटान, चीन और म्यांमार। नेक्स्ट प्रश्न है, कह रहा है गुजरात के साथ लगी पाक भारत पाक सीमा पर क्या है? क्या लद्दाख वाली भारत पाक सीमा पर है, या फिर उत्तर पूर्व में भारत चीन सीमा के पास मैकमोहन पर है, या फिर म्यांमार सीमा म्यांमार भारत म्यांमार सीमा पर है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? इस प्रश्न का जो है आंसर आप हमें नीचे comment सेक्शन में लिखें। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्योंकि हर वीडियो में हम एक प्रश्न आपके लिए छोड़ते हैं जिसका आंसर आपको देना होता है, तो इस प्रश्न का आंसर आपको देना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का कौन सा संघ जो है संघ शासित प्रदेश है जिसमें चार जिले हैं, किंतु वह किसी भी राज्य संघ राज्य के साथ सीमा नहीं बनाता है? तो कौन सा राज्य है केंद्र शासित प्रदेश जिसको कहते हैं? क्या चंडीगढ़ है, पुडुचेरी है, दादर दादरा तथा नगर हवेली है, फिर अंडमान तथा जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह। तो सही जवाब हो जाएगा इसका पांडुचेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करें किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है? तो ये किस देश के साथ सबसे ज़्यादा लगती है? ये है आपका बांग्लादेश के साथ। बांग्लादेश के साथ जो है सबसे ज़्यादा अंतर्राष्ट्रीय सीमा स्पर्श करता है, जबकि सबसे कम की बात करें तो है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान के साथ सबसे कम सीमा को स्पर्श करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है औसत स्थित लागत चक्र क्या होती है? जो औसत स्थित लागत चक्र होता है वो कौन सी होती है? क्या ऊर्ध्वगामी प्रवर्तक जो प्रवणता होती है ढलान वाली, या फिर यू आकार वाली, या फिर वी आकार वाली, या फिर नीचे की ओर प्रवणता ढलान वाली? तो औसत स्थित लागत जो चक्र होती है वो होती है ऑप्शन बी यू आकार वाली। नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रीय आय की कुल आबादी कितनी है? तो राष्ट्रीय राष्ट्रीय कुल आबादी कितनी है? क्या राष्ट्रीय जनसंख्या है, या फिर राष्ट्रीय आय जनसंख्या, ये दोनों ऑप्शन तो एक ही हो गए, या फिर ऑप्शन डी है राष्ट्रीय आय का जनसंख्या। तो दोस्तों यहाँ पे जो पूछा गया था राष्ट्रीय आय कैसे निकाली जाती है, तो ये यहाँ पे ऑप्शन ये गलत हो जाएगा। यहाँ पे होगा प्रति व्यक्ति आय, तो प्रति व्यक्ति आय के आधार पर राष्ट्रीय आय निकाली जाती है। नेक्स्ट प्रश्न है अड़तीस नंबर कह रहा है निजी निवेश को क्या कहा जाता है? निजी निवेश को क्या कहा जाता है? क्या स्वायत्तपूर्ण निवेश कहा जाता है, फिर विदेशी संस्थागत निवेश कहा जाता है, फिर विदेशी प्रत्यक्ष निवेश, या फिर प्रेरित निवेश? तो इसका सही जवाब हो जाएगा जो आप निजी निवेश करते हैं वो है प्रेरित निवेश। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा विनिवेश क्या होता है? तो विनिवेश क्या होता है? ये क्या निजी कंपनियों द्वारा सरकार को अपनी हिस्सेदारी से बचाना होता है, या फिर सरकार द्वारा निजी कंपनियों को हिस्सेदारी से बेचना होता है, या फिर निवेश बढ़ाना होता है, या फिर जो है व्यावसायिक चिंताओं को कम करना होता है। तो सही जवाब क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी जो है निवेश को बढ़ाना ही विनिवेश कहलाता है।
अगला प्रश्न है, कह रहा उपभोक्ता अधिशेष सर्वाधिक होता है। जो उपभोक्ता अधिशेष सर्वाधिक होता है क्या स्थायी वस्तुओं में, विलसिता में या फिर आरामदायक वस्तुओं में या फिर ज़रूरत ज़रूरी सामानों पर? तो जो उपभोक्ता अधिशेष सर्वाधिक होता है वो होता है आरामदायक वस्तुओं पर, जो यानी कि जीएसटी जो लगता है, जीएसटी सबसे ज़्यादा किस पे लगता है? जो लग्जरी आइटम होते हैं उन पर लगता है सबसे ज़्यादा जीएसटी है, सबसे ज़्यादा कर जो होता है लग्जरी आइटम पे लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में प्रथम महिला प्रधानमंत्री किस देश में बनी थी? तो क्या भारत में, श्रीलंका में या फिर इजराइल में या फिर पाकिस्तान? तो सही जवाब हो जाएगा आपका पाकिस्तान में, सॉरी श्रीलंका में। श्रीलंका में जो है प्रथम महिला प्रधानमंत्री बनी थी विश्व में, जो है श्रीलंका में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा एक देश अब भी राजा द्वारा शासित है? बाकी तो गण जो है गणतंत्र राज्य, गणतंत्र जो है कंट्रीज हो गई हैं, देश हो गए हैं, लेकिन अभी भी एक राज्य है जहाँ पर राजा का शासन अभी भी चलता है। तो ये अफगानिस्तान है, ईरान है, या इराक है या फिर सऊदीया है? तो सऊदी अरब। तो इन जो है ऑप्शन के आधार पर जो है इसमें जो चार ऑप्शन दिए गए उनमें जो है सऊदी अरब ही है जहाँ पर राजा का शासन चलता है। बाकी यहाँ पर सभी जगह पर इलेक्शन होते हैं। बाकी तो कई सारे देश हैं जहाँ पर अभी भी राजा शासन लागू है, जैसे कि उत्तर कोरिया में भी अभी तक इलेक्शन नहीं होता, वहाँ भी जो किंग जोन उन है वही शासन चला रहे हैं। तो इस तरह से कई सारे देश हैं, लेकिन ये विकल्पों के आधार पर हम टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा कि सी टी बी टी व्यक्त करता है। तो सी टी बी टी क्या व्यक्त करता है? क्या शस्त्र नियंत्रक उपाय या फिर मादक जो द्रव्य निरंकुश उपाय या फिर वित्तीय नियंत्रक उपाय या फिर व्यापार नियंत्रक और विनिमय। तो सही जवाब हो जाएगा आपका जो शस्त्र होते हैं, शस्त्र नियंत्रक उपाय जो है ये आपका सी टी बी टी व्यक्त करता है। अगला प्रश्न है, जन इच्छा की संकल्पना का समर्थन किसने किया था? तो जन जन इच्छा की संकल्पना का समर्थन किसने किया था? क्या हेगल ने किया था या फिर ह्यूम ने किया था, फिर कांट ने किया था या फिर रूसो ने किया था? तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा? रूसो। ऑप्शन डी इसका सही जवाब हो जाएगा। जन इच्छा की संकल्पना का समर्थन रूसो के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा कि भारत में नियं जो है नियंत्रक और लेखा परीक्षक, नियंत्रक और लेखा परीक्षक जो होते हैं ये किसके द्वारा मुख्य लेखाकार और लेखा परीक्षक के रूप में काम करते हैं? तो क्या संघ सरकार, राज्य सरकार या फिर संघ और राज्य दोनों या फिर इनमें से कोई नहीं? तो ये होगा सही जवाब इसका होगा संघ और राज्य सरकार दोनों।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकल स्थानांतरणीय मत प्रणाली में प्रत्येक मतदाता सदस्य अपनी प्राथमिकता को बताता है, तो क्या बताता है? क्या एक विकल्प बताता है, दो विकल्प बताता है, ये कुल सदस्य से एक कम को बताता है, या फिर ये सभी के लिए मतदान करते हैं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा सभी के लिए मतदान। अगला प्रश्न है, कानून को लागू करने का कार्य किसका होता है? कानून को लागू करने का कार्य किसका होता है? क्या कार्यपालिका का, या फिर विधानमंडल का, या फिर न्यायपालिका का, या फिर स्थानीय सूची का? तो सही जवाब हो जाएगा आपका कार्यपालिका का। जो कानून को लागू करता है वो कार्यपालिका ही लागू करता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न कहता है केंद्रीय सरकार के सिविल अधिकारी में सर्वोच्च कौन होता है? तो केंद्रीय सरकार में सिविल अधिकारी में सर्वोच्च होता है क्या महान्यायवादी, कैबिनेट सचिव, या फिर गृह सचिव, या फिर प्रधानमंत्री का प्रथम सचिव? तो सही जवाब हो जाएगा इसका कैबिनेट सचिव। जो केंद्र सरकार में सिविल अधिकारी में सर्वोच्च होता है वो होता है कैबिनेट सचिव का पद। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत व्यापारिक संगठन सूची का विषय क्या है? भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत व्यापारिक संगठन की सूची क्या है? क्या संघ है, या फिर राज्य है, या फिर वैश्विक है, या फिर समवर्ती है? तो समवर्ती सूची के अकॉर्डिंग जो है भारतीय संविधान की जो सातवीं अनुसूची के तहत व्यापारिक जो है संगठन सूची का विषय समवर्ती सूची है। नेक्स्ट अगला प्रश्न, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत भवनों एवं भूमि कर सूची का विषय है, तो कौन सा? क्या संघ सूची का, राज्य सूची का, वैश्विक सूची का, समवर्ती सूची का? तो सही जवाब हो जाएगा इसका राज्य सूची के तहत। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची सूची का विषय किसमें वर्णित है? किसमें वर्णित है? तो क्या संघ में, या फिर राज्य में, या फिर वैश्विक में, या फिर समवर्ती सूची में? तो समवर्ती सूची इसका सही जवाब हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के सातवीं अनुसूची के तहत विदेशी अधिकार विदेशी अधिकार का जो क्षेत्र होता है किस सूची का विषय है? तो ये सही जवाब हो जाएगा इसका संघ सूची का विषय होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, कह रहे कि भारतीय संविधान की सातवीं अनुसूची के तहत सट्टेबाजी और जुआ सूची का विषय है, तो किसका? क्या जो संघ का, राज्य का, या वैश्विक का, या फिर समवर्ती सूची का? तो इसका सही जवाब हो जाएगा आपका राज्य सूची का। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। जानकारी अगर आपको पसंद आई हो, प्रश्न पसंद आए हो और लगे हो कि हाँ इनसे आपकी मदद हुई है, तो इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चनों के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।